हे स्टूडेंट्स, इस tutorial में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि Quadratic Equations, इसका आपको कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए एग्जामिनेशन में तो उसमें आप full marks कैसे score कर सकते हो। एक बड़ी छोटी सी चेकलिस्ट है, सिर्फ उसको आपको फॉलो करना है और उससे आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। कैसे, अब हम उसके ऊपर बात करते हैं। देखो Quadratic Equations, हमें यह पता है कि ये स्टैंडर्ड फॉर्म है a x square plus b x plus c is equal to zero, ठीक है। तो ये मान लो मेरे पास कोई एक इक्वेशन है two x square minus five x plus three is equal to zero, और इसको जब मैं इसके साथ कंपेयर करूंगा तो वहां से ये मेरे पास ए बी और सी इसकी वैल्यू आ जाएगी। और हम क्या करते हैं, हम उसको ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में डालते हैं और वहां से हमें x की दो वैल्यूज मिल जाती हैं एंड वी आर डन, ठीक है। हम नॉर्मली ऐसा ही करते हैं। अब मान लो कि आपके पहले ही स्टेप में यहाँ कोई गड़बड़ हो गई, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई, जैसे मान लो स्क्वायर रूट की गलती हो गई, ठीक है, आपने माइनस बी की जगह प्लस बी लिख लिया या ए की वैल्यू गलत डाल दी, तो होता क्या है कि एक स्टेप आपने ये लिखा, दूसरे स्टेप पे गलती हो गई तो आपको कोई मार्क्स नहीं मिलते। अब हमें क्या करना होता है कि Mathematics में जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो एग्जामिनेशन में, तो बेहतर ये होता है कि आप स्टेप बाय स्टेप लिखो ताकि टीचर को भी क्लैरिटी रहे कि स्टूडेंट को पता है कि ये क्या कर रहा है, ठीक है। तो अब इसको डायरेक्ट फॉर्मूला लगाने की बजाय आप हमेशा पता क्या करो, ए बी सी, जब आपने इसकी वैल्यू निकाल ली तो आप सबसे पहले डिस्क्रिमिनेंट अलग से निकालो। B square minus four A C, इसको हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो सबसे पहले आप डी की वैल्यू निकालो और ये आसान भी हो जाता है इसको निकालना। तो जब आप इसकी वैल्यू निकाल लेते हो उसके बाद आप ये शॉर्ट क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करो, minus b plus minus square root of d, तो डिस्क्रिमिनेंट का स्क्वायर रूट, ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट का square root divided by two a, और इसको सॉल्व करो। तो इससे क्या होगा, अगर गलती हो भी जाए, अगर मान लो इस स्टेप पे कोई गलती हो जाए, तब भी आपने ऊपर जो स्टेप्स लिखे हुए हैं उनके आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो इसीलिए स्टेप बाय स्टेप लिखने से हमेशा मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं। अब हम बात करते हैं कि 100% मार्क्स हम कैसे गारंटी कर सकते हैं। देखो बड़ा आसान सा है। अब उसके लिए एक छोटी सी चेकलिस्ट है, आपको उसके ऊपर फोकस करना है। पहला स्टेप क्या है, आपको जो भी इक्वेशन गिवन है उसको a x square plus b x plus c equal to zero उससे कंपेयर करो और वहां से ए बी सी की वैल्यू निकालो। ये पहला स्टेप हो गया। सेकंड स्टेप पे जैसे मैंने अभी भी बताया, आप डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करो, तो ये इसका फॉर्मूला है, तो हम डिस्क्रिमिनेंट निकाल लेंगे, उसको हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद हम रूट्स निकालेंगे, ठीक है, हमने रूट्स निकाल लिए, ये शॉर्ट फॉर्मूला यूज कर लो, चाहे पूरा लिख लो b square minus four a c, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहां से हमारे पास x की दो वैल्यूज आ जाएंगी। और अब बात करते हैं कि हमें कैसे पता चले कि हमारा जो आंसर आया है वो सही है, और उसका बहुत सिंपल वे है, वेरीफाई द रूट्स। जो भी रूट्स आपके निकले हैं उनको आप वेरीफाई करो और उससे आप ये इंश्योर करोगे कि आपका आंसर जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। अब आप वेरीफाई कैसे करोगे? वेरीफाई करने का मतलब ये है कि x की जो भी वैल्यूज आई हों, जैसे ऐसे एग्जांपल मान लो कि एक आई ओ वन और एक आई ओ थ्री, x की दो वैल्यूज आई हैं, तो ये जो वैल्यूज हैं, जैसे ये वाली वैल्यू है वन, इसको जो भी आपको ओरिजिनल इक्वेशन गिवन है उसमें डालो और फिर चेक करो कि क्या उसकी वैल्यू ज़ीरो के बराबर आती है। फिर थ्री डालो, x की वैल्यू थ्री डालो और चेक करके देखो कि क्या उसकी वैल्यू ज़ीरो आती है। अगर तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर आ जाते हैं तो वहां से आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपने x की जो वैल्यूज निकाली हैं, आपने जो रूट्स निकाले हैं वो बिल्कुल सही हैं, तो आपका एक भी मार्क जो है वो नहीं कटेगा, राइट। तो ये चार स्टेप्स की चेकलिस्ट है, इसको हर एक Quadratic Equation के क्वेश्चन में आप फॉलो करो तो आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा, राइट। अब काफी सारे ट्यूटोरियल्स में मैंने भी डायरेक्टली क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज कर रखा है, लेकिन एग्जामिनेशन में आप इन्हीं को फॉलो करना। तो अब नेक्स्ट tutorial में हम यही स्टेप्स फॉलो करते हैं और अपने क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Okay, so that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.